36 गड के जगदलपुर के भंगाराम चौक के पत्रा गुडा रोड पर एक राशन दुकान पर PDS का चावल गुड और चना खुले आम धडलले से बिक रहा है जब ये ख़बर सच्बेधड़क निउस के बस्तर डिविजन की टीम को लगी तो मौके पर सच्बेधड़क की टीम पहुंची वहाँ पर देखा तो 21 बोरों में PDS की चावल कई बोरों में भरे थे साथ ही राशन का गुड और कई बोरों में राशन का चना जो सरकार गरीबों को फ्री में वितरन करती है स्टॉक में पाया गया जब सच्बेधड़क की टीम ने पूशताच करनी चाही तो दुकानदार अश्वाक नागनी मौका देखकर फरार हो गया समय रहते सच बेधड़क की टीम ने जिला कलेक्टर विजय दयाराम और जगदलपूर सीटी स्पी आईपेस उदित पुशकर को फोन पर जानकारी दी मौके पर पहुंची राशन विबाग की टीम ने मामला बनाया और समान जब्त किया कि यहां पर फोन पर सूचना मिला था कि यहां पर चावल रखा हुआ है किसी नीजी दुकान में करके तो हमारे अहां फुड ओफिस से हम लोग आया है और हमने कॉलेटी इस्पेक्टर नागरी कापूरती नीगम से बुलवाया है और उनके द्वारा वहां पर इस ते जो द भाग थे नागरी कापूरती नीगम थे और पुलिस डिपार्टमेंट से भी